आज हम लेके आएं आपके लिए कटहल की सबजी, क्योंकि बड़े और बच्चों सब को पसंद है, अप मेरी तरह से बनाओगे, तो सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे, इतनी साधिष्ट सबजी बनी है, कटहल की लाजबाब सबजी, आज हम बना रहें कटहल की सबजी, उसके लिए मैंने ये आदा किलो कटहल लिया है, ये मैंने काट लिया है, मैं इसके बीज निकाल दूँगी, क्योंकि इसके बीज पके हुए है, इनको मैं निकाल के अलग कर दूँगी, क्योंकि ये मुह में आ जाते हैं, दांत की नीचे आ जाते हैं, तो अच्छा नहीं ल यह अच्छे से तेल लगा ले फिर कटेल को काटें। मैंने कटेल को काट लिया है। आप जब भी कटेल लें तो ध्यान रखें के कटेल कच्चा हो मेरो यह कटेल थोड़ा सपका हुआ असा था हलके पीले मन पर है। आप एकदम सफेज वाला कटेल लें। जिसके बीज कच्चे हों। मैंने बीज निकाल लिये थे। बीज को भी मैंने छील लिया है। इस तरह से इसके सारी चिलके निकाल लिये हैं। यह चिलके निकले हैं। यह चिलके दांतों के नीचे आ जाते हैं। पषेज़ानी देते हैं, मैं इसके लिए मसाला तयार करती हूँ, मैंने य conten लेकर गैस पानी कर लिया है, इसमें थोड़ा सा नमक डाले देती हूँ, मैंने इसमें वीज भी डाल दी है एक सीटी आने तक इसको पकाऊंगी, मसाले के लिए मैंने ये दो टमाटर लिए हैं दो प्याज लिए हैं एक चोटा सा अध्रक का टुकड़ा और चेस्चार हरी मिर्च यह सब को मैं पीछ लेती हूँ इसको गैस बन कर देती हूँ कोकर की गैस निकल जाएगी जब इसका ढकन खूलोगी इने प्याज टमाटर अध्रक और मिर्च यह सब तयार कर लिए काटके मोटा मोटा काटा है तो इसे में फीछ लोगी एक कोकर की भाप निकल गई है अमें इसको निकाले लेती हूँ कटेहल को इस पानी को में फैकोंगी नहीं इसी पानी को ग्रेवी में काम लोगी है कि कटेहला देश से ज्यादा पक चुका है इसके बीच भी पक चुके हैं कि पूरा नहीं पका है मैंने गहसावन करके कड़ाई चड़ा दी थी मैंने एक चमचा सर्सों का तेल इसमें डाला यह पीली सर्सों का तेल है तेल पक चुका है अच्छे से धुआ दे रहा है अब मैं यह सब भी को छूप देती हूँ पहले मैं जीरा डालोंगी फिर यह कुछ खड़े मसाले इसक मैं आदी चमच हल्दी डाल रहे हैं एक चमच बखे धनिया पाउड़ा थोड़ी सी लाल मिर्च कलर के रिए यह देगी मिर्च इसे कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी में यह थोड़ा सा पाव भाजी मसाला इसे सब्जी में स्वाध बढ़ जाता है स्वाधिस्ट थोड़ी सी हींग में हमेशा ही कची डालती है एक हरी वेस्ट इस थुड़ा सा नमक मैंने कटेल को ओवालने में डाला था इसलिए मैंने थोड़ा ही नमक डाला है थोड़ा सा गरम मसाला मसाला भूंच उका है इसका कलर भी बहुत अच्छा है और इसने तेल भी छोड़ दिया है अब में इसमें कटेहल डाल दूं है कट हेल को डालते, मिला देते हैं पानी में कट हेल बाला ते, उसी पानी को में कट हेल को हम 10 мण में दस नट पंचे हो कपाएंगे कट हेल की सब्ची बन की तयार है है परसी यह दनिया डाले देती है दनिये से सब्जे का साथ बहुत भी बढ़ जाटा है यह पूरी परांटे रोटी या चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं सब के साथ अच्छा लगता है बहुत ही साधिश्ट बनता है अच्छा लगता है